आज इस वीडियो में हम चीन की महान दीवार के बारे में कुछ रोचक तथ्य जानेंगे जो शायद आप नहीं जानते होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। चीन की महान दीवार दुनिया की सबसे लंबी दीवार है, जो उत्तरी चीन में तेरह हजार मील इक्कीस हजार एक सौ छियानवे किलोमीटर से ज्यादा फैली हुई है। इसे देश की उत्तरी सीमाओं को आक्रमणों से बचाने के लिए कई चीनी राजवंशों द्वारा कई शताब्दियों में बनाया गया था। आम धारणा के विपरीत चीन की महान दीवार एक एकल निरंतर दीवार नहीं है। इसके बजाय यह अलग-अलग समय अवधि और अलग-अलग स्थानों पर बनाई गई कई दीवारों और किलों से बनी है। चीन की महान दीवार का निर्माण सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में शुरू हुआ था, लेकिन मौजूदा दीवार का ज्यादातर हिस्सा मिंग राजवंश तेरह सौ अड़सठ से सोलह सौ चवालीस के दौरान बनाया गया था। इस परियोजना में सैनिकों, कैदियों और मजदूरों सहित लाखों कर्मचारी शामिल थे। दीवार ईंटों, पत्थरों, मिट्टी और लकड़ी सहित विभिन्न सामग्रियों से बनी है। दीवार के कुछ हिस्सों में वॉच टावर, सिग्नल टावर और सैनिकों के लिए बैरक हैं। चीन की महान दीवार दुनिया के सबसे लोकप्रिय पर्यटक आकर्षणों में से एक है, जो हर साल लाखों आगंतुकों को आकर्षित करती है। इसे उन्नीस सौ सत्तासी में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। चीन की महान दीवार को चीनी भाषा में दस हजार ली की लंबी दीवार का उपनाम दिया गया है, जिसमें ली दूरी की एक पारंपरिक इकाई है जो लगभग आधे किलोमीटर के बराबर होती है। दीवार मूल रूप से उत्तर में खानाबदोश जनजातियों के आक्रमणों से बचाव के लिए बनाई गई थी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको यह पसंद आया तो अधिक से अधिक रोचक तथ्य वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।